Hello everyone, management mantra के इस वीडियो में आप पढ़ेंगे managerial grid. तो नेक्स्ट हम देखते हैं इसको डिटेल में। ये एक Leadership की स्टाइल को आइडेंटिफाई करने का तरीका है। तो managerial grid Robert Blake and Jane Mount ने 1960 में प्रपोज किया था, जो कि Leadership की स्टाइल को ग्राफिकली तरीके से आपको बताता है। इसको हम managerial grid या फिर Leadership ग्रिड भी बोलते हैं। ये कॉन्सेप्ट 1960 में blake and mount ने दिया था, जो कि Leadership की स्टाइल को आइडेंटिफाई करने के लिए इंपॉर्टेंट है कि आप कौन सी स्टाइल को फॉलो करें जब भी आप Leadership को करें। तो इस ग्रिड में दो डायमेंशन को बताए गए हैं, लीडर्स के बिहेवियर के बेसिस पे कंसर्न फॉर पीपल जो कि आपको वाई एक्सिस पे दिखता है, और कंसर्न फॉर प्रोडक्शन जो कि आपको एक्स एक्सिस पे दिखता है। ऐसे करके वन टू नाइन लो से हाई तक 81 डिफरेंट पोजीशंस होती है Leadership की स्टाइल की, जैसा कि आप ये डायग्राम में देख सकते हैं। तो इसके अकॉर्डिंग 81 पोजीशन या स्टाइल होती है Leadership की। उसके अकॉर्डिंग पांच जो इम्पोर्टेंट स्टाइल होती है जो कि लीडर्स फॉलो करते हैं या लीडर्स होते हैं, उनको आप एनालिसिस कर सकते हैं, आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि कोई भी लीडर की क्या स्टाइल है, वो किस तरह का लीडर है। तो उसके बेसिस पे फर्स्ट आता है इम्प्रोवाइज्ड management, जिसमें कि कंसर्न फॉर पीपल और कंसर्न फॉर प्रोडक्शन दोनों ही लो होता है, वन वन। सेकंड आता है अथॉरिटी कंप्लायंस management, इसको टास्क management भी बोलते हैं, जिसमें कि आपका कंसर्न फॉर प्रोडक्शन हाई होता है पर कंसर्न फॉर पीपल लो होता है। नेक्स्ट आता है मिडिल ऑफ the road, जिसमें आपका कंसर्न फॉर पीपल और कंसर्न फॉर प्रोडक्शन दोनों ही इक्वल होता है, बैलेंस होता है। नेक्स्ट आता है कंट्री क्लब management, जहाँ पर कि आपका कंसर्न फॉर प्रोडक्शन कम होता है, कंसर्न फॉर पीपल ज़्यादा होता है। और लास्ट आता है टीम management, जिसमें कि आपका कंसर्न फॉर प्रोडक्शन और कंसर्न फॉर management दोनों ही हाई होता है। तो इन सभी को हम डिटेल में देखते हैं। तो जो managerial grid model है ये फाइव डिफरेंट स्टाइल को बताता है। ये ग्रिड ऑफर करता है साइंटिफिकली तरीके से आप वेरीफाइड कर सकते हैं किसी भी मैनेजरियल बिहेवियर को इफेक्टिवली तरीके से। तो जो managerial grid है इसमें फंडामेंटली दो सेंट्रल मोटिवेशन होते हैं किसी भी मैनेजर के लिए। फर्स्ट होता है कि उसकी क्या इच्छा है अपने खुद के गोल के लिए, और सेकंड आता है कि उसकी क्या इच्छा है ऑर्गेनाइजेशन हायरार्की के लिए, कि वो अपना मैक्सिमम प्रोडक्शन दे या फिर उसके इंटरपर्सनल रिलेशनशिप अच्छे हो। ये दो मोटिवेशनल या ये दो मोटिवेटर होते हैं किसी भी मैनेजर के लिए। तो जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हैं, कंसर्न फॉर पीपल और कंसर्न फॉर प्रोडक्शन। तो कंसर्न फॉर पीपल डिग्री को बताता है कि जो भी लीडर है उसको कितनी ज़रूरत है टीम मेंबर्स की, उनका कितना इंटरेस्ट है, क्या एरियाज है जिसमें कि आपको पर्सनल डेवलपमेंट करना है, और आप कैसे डिसाइड करेंगे कि आप किसी भी काम को अच्छी तरीके से कर सकते हैं। यहाँ पे आपका फोकस होता है कि जो भी पीपल हैं उनके साथ आपके रिलेशंस अच्छे होने चाहिए। नेक्स्ट आता है कंसर्न फॉर प्रोडक्शन। ये बताता है कि जो भी लीडर है उसका फोकस होता है ऑब्जेक्टिव पे, ऑर्गेनाइजेशन की इफिशियंसी पे, प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज करने में, ताकि गोल्स को या काम को अच्छी तरीके से किया जा सके। तो इसमें आपके एम्प्लॉयज़ और टीम मेंबर प्रोडक्शन पे फोकस करते हैं, डिसीजन मेकिंग में डेमोक्रेटिक Leadership स्टाइल होती है। यहाँ पे आपका मेनली फोकस टास्क पे होता है, प्रोडक्शन पे होता है कि आप उसको कैसे और इंक्रीज कर सकते हैं। तो ये दो एक्सेस पे होते हैं। नेक्स्ट आता है स्टाइल ऑफ Managerial grid. तो हम इन दो प्राइमरी कंसर्न को जब फाइव डिफरेंट स्टाइल पे देखते हैं, जिसमें फर्स्ट हम देखेंगे इम्प्रोवाइज्ड, सेकंड है टास्क management या अथॉरिटी कंप्लाइंस, थर्ड है middle of the road, fourth है कंट्री क्लब और फिफ्थ है टीम management. इनको हम डिटेल में देखते हैं। फर्स्ट आता है इम्प्रोवाइज्ड management. यहाँ पे मैनेजर का जो अप्रोच होता है वो दोनों ही डायमेंशन पे कम होता है। उनका कंसर्न फॉर पीपल मतलब उनके रिलेशंस भी अच्छे नहीं होते और कंसर्न फॉर प्रोडक्शन मतलब वो किसी भी काम को अच्छी तरीके से नहीं करते। तो यहाँ पे आपका एम्प्लॉयज़ के सेटिस्फेक्शन के लिए भी कंसर्न कम होगा और जो भी ऑर्गेनाइजेशन है वो भी डिसऑर्गेनाइज होगा, मतलब जो लीडर है वो काम नहीं करवा पा रहा है। यहाँ पर डिसऑर्गेनाइजेशन है, डिससेटिस्फेक्शन है, डिसहारमोनी है। तो ये Leadership स्टाइल कोई भी ऑर्गेनाइजेशन नहीं चाहता कि उसके अंदर कोई इस तरह का लीडर हो। ये जो लेजी फेयर वाले लोग होते हैं उस स्टाइल को फॉलो करते हैं, वो लोग इस कैटेगरी में आते हैं। सेकंड आता है टास्क management या अथॉरिटी कंप्लाइंस। इसको पेरिस स्टाइल भी बोला जाता है। यहाँ पे जो लीडर का कंसर्न होता है उसका प्रोडक्शन के साथ तो कंसर्न ज़्यादा होता है पर लोगों के लिए कंसर्न उसका कम होता है। तो यहाँ पर जो लीडर होता है वो इफिशियंसी पे बिलीव करता है कि जो भी ऑर्गेनाइजेशन का सिस्टम है वो अच्छी तरीके से काम करें, अच्छे रिजल्ट आए और हम जो भी अननेसेसरी चीज़ें हैं उनको एलिमिनेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर लीडर स्ट्रिक्ट रूल्स और पॉलिसीज प्रोसीजर को फॉलो करता है। जो भी लोग काम नहीं कर रहे हैं उनको पनिशमेंट देता है ताकि परफॉर्मेंस इंक्रीज हो, हाई परफॉर्मेंस होगा तो सभी लोग अच्छी तरीके से काम को करेंगे। यहाँ पे लीडर का मेन गोल होता है हाई परफॉर्मेंस पे। तो ये स्टाइल डेफिनेटली जो ऑर्गेनाइजेशन का आउटपुट है, प्रोडक्शन है, उसको थोड़े टाइम के लिए शॉर्ट रन में इंक्रीज कर सकती है, पर ये policy procedure high labour turnover को बताती है कि यहाँ पे जो भी एम्प्लॉयज़ काम कर रहे हैं वो बहुत ज़्यादा ऑर्गेनाइजेशन को छोड़ के जाते हैं, क्योंकि यहाँ पे आप लोगों के बारे में नहीं सोचते। नेक्स्ट आता है मिडिल ऑफ द रोड। ये बेसिकली कॉम्प्रोमाइजिंग स्टाइल होती है। यहाँ पे लीडर मेंटेन करके रखता है बैलेंस को ऑर्गेनाइजेशन या कंपनी के गोल के साथ और लोगों की जो भी ज़रूरत है उनके बीच में, दोनों के बीच में बैलेंस होना चाहिए। आप यहाँ पे अपने स्टेटस को बना के रखना चाहते हैं, मीडिएटर परफॉर्मेंस को मेंटेन करते हैं, ना आप ज़्यादा अच्छा प्रोडक्शन कर रहे हैं ना आप ज़्यादा लोगों पे फोकस कर रहे हैं। तो ये Leadership की कुछ बाउंड्रीज होती है कि ये हमेशा एवरेज परफॉर्मेंस देता है ऑर्गेनाइजेशन में, क्योंकि कुछ इनोवेटिव कुछ क्रिएटिव नहीं करेगा और ना ही ये एम्प्लॉयज़ की ज़रूरत को या प्रोडक्शन की जो भी ज़रूरत है उनको पूरा कर सकता है। हमेशा एवरेज परफॉर्मेंस होगा और ये कॉम्प्रोमाइजिंग लीडर होगा, ना ये ज़्यादा लोगों के बारे में सोचता है, ना ही ये कंपनी के बारे में सोचता है, एवरेज परफॉर्मेंस मेंटेन करके चलता है। नेक्स्ट आता है कंट्री क्लब Leadership, वन नाइन को बताता है ये। यहाँ पर आपका कंसर्न लोगों के लिए ज़्यादा होता है और प्रोडक्शन के लिए कम होता है। यहाँ पे जो आपका बॉस होता है वो आपके लिए बड़े भाई से भी ज़्यादा होता है, क्योंकि यहाँ पे आप ऑटोक्रेटिक सोशल रिलेशनशिप बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। यहाँ पे लीडर फील करता है कि एम्प्लॉयज़ खुद ही सेल्फ मोटिवेटेड है और वो खुद अपना काम हार्ड वर्क के साथ कर रहे हैं, अच्छी मेहनत के साथ कर रहे हैं, तो वो उन चीज़ों में इन्वॉल्व नहीं होता है। इसका एम होता है कि उसके जो रिलेशनशिप है लोगों के साथ हार्मोनिक है, अगर सारे ही लोग ऑर्गेनाइजेशन में उसके फ्रेंड है तो वो उनको कंट्रोल नहीं कर सकता है, डायरेक्शन नहीं प्रोवाइड कर सकता है। तो यहाँ पे जो वर्क इन्वायरमेंट होता है वो बहुत रिलैक्स होता है। यहाँ पे लोग ज़्यादा टाइम तक बने रहेंगे, पर यहाँ पे जो लीडर होता है उसका काम पे फोकस नहीं होता है, क्योंकि इसके सबके साथ अच्छे रिश्ते हैं, फ्रेंड्स है, तो ये किसी को कुछ बोल नहीं सकता है, कंट्रोल नहीं कर सकता है। नेक्स्ट आता है टीम management, जहाँ पे कि आपका कंसर्न फॉर पीपल और कंसर्न फॉर प्रोडक्शन दोनों ही हाई होता है, नाइन नाइन। ये बेसिक नीड को बताता है कि इसमें आप काम के लिए कमिटेड रहते हैं, लोगों के लिए कमिटेड रहते हैं। ये स्टाइल बताता है कि आप काम के लिए कितने कमिटेड हैं। इसमें आपका एम होता है कि आप लोगों पे भी ध्यान देते हैं, उनके साथ भी आपके रिलेशनशिप अच्छे हैं और आप कंपनी या ऑर्गेनाइजेशन की ग्रोथ के बारे में भी सोचते हैं। तो यहाँ पे आपका परफॉर्मेंस बहुत अच्छा होता है। जो भी लीडर है वो फील करता है एम्पावरमेंट को, कमिटमेंट को, ट्रस्ट को, रिस्पेक्ट को, और ये एक अच्छे एटमॉस्फेयर को क्रिएट करता है जिससे कि एम्प्लॉयज़ भी सेटिस्फाइड होते हैं और उसकी वजह से प्रोडक्शन भी अच्छा आता है। इस ऑर्गेनाइजेशन में टीम स्पिरिट हो रहती है कि सारे लोग मिलजुल के काम करेंगे। इस टाइप के लीडर बेस्ट होते हैं किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के लिए, पर इस टाइप के लीडर को ढूंढना मुश्किल होता है या आपको बहुत रेयरली मिलेंगे, बहुत कम मिलेंगे। तो अभी हमने देखा managerial grid जिसमें पांच स्टाइल, तो हम इसका यूज़ करते हैं चीज़ों को डायग्नोस करने के लिए कि हम उनको सुधार सकें, एवेल्यूएट और एक्सेस कर सकें Leadership के परफॉर्मेंस को, उसको एवेल्यूएट कर सकें। यहाँ पे हम जो भी लीडर होता है उसको फिट करते हैं ग्रिड के अंदर कि वो कौन से ग्रिड में फिट होगा, और हम रिएक्ट करते हैं सिचुएशन के अकॉर्डिंग कि किस पर्टिकुलर सिचुएशन में आप हैं इस ग्रिड के अकॉर्डिंग, और फिर आप रिएक्ट करेंगे। तो ये होता है पूरा ग्रिड जिसमें हमने देखे पांच इसके डिफरेंट Leadership के स्टाइल। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए। और किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं। Thank you.